बहानों से बड़े हो जाएं तो समझ लीजिए कि अब आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। Welcome back to our channel dear student. 26 दिसंबर के Current Affairs की इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये कोटेशन लिखा गया है अभिषेक भट्ट के द्वारा। दृढ़ संकल्प आपको लेना पड़ेगा अगर आप सक्सेस होना चाहती हैं। ठंडी का मौसम चल रहा है और आपको बिस्तर छोड़ने का भी मन नहीं करेगा, लेकिन अगर आपके अंदर दृढ़ संकल्प है तो आपको ठंडी पड़े, गर्मी पड़े, बरसात हो, कुछ भी हो, आपको अपना लक्ष्य दिखाई देगा और आप उस लक्ष्य के पीछे पूरा दृढ़ता से आप उसका पीछा करेंगे और सफल होंगे। तो कुछ दृढ़ संकल्प आपको बनाना होगा अगर आप सक्सेस होना चाहते हैं तो। आइए देखते हैं आज के इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी की तरफ से से जारी मानव विकास सूचकांक यानी एचडीआई में भारत निम्न में से कितने स्थान पर पहुंच गया है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए 131। देखिए, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी की तरफ से जो मानव विकास सूचकांक जारी किया गया है उसमें भारत का 131वां स्थान है। चूँकि यह दो पायदान नीचे फिसल के आ गया है, इसके पहले ये 129 था, अब 131 हो गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना भारत इस मामले में पीछे हो रहा है। आगे बढ़ते हैं। अगला है कि खेल मंत्रालय ने किस समिति पर लगा बैन तुरंत प्रभाव से हटा दिया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भारतीय पैरालंपिक समिति। इससे लगा बैन खेल मंत्रालय ने हटा दिया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि हाल ही में अमेरिका ने किस देश के प्रति सख्त रुख दिखाते हुए करेंसी मैनिपुलेटर्स यानी मुद्रा में हेरफेर करने वाले देशों की निगरानी सूची में डाल दिया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, भारत। अब देखिए, अमेरिका ने भारत सहित जिन 10 देशों को इस सूची में डाला है वे सभी बड़े व्यापारिक साझेदार हैं। अमेरिका ने भारत के खिलाफ भी सख्ती बरती है और इसे भी इस सूची में डाल दिया है ताकि निगरानी की जाए कि ये जो मुद्रा का हेर फेर करते हैं उस पर देखरेख की जाए। इन सूची में, इन 10 देशों की सूची में भारत, चीन, ताइवान, जापान, दक्षिण कोरिया, जर्मनी, इटली, सिंगापुर, थाईलैंड और मलेशिया जैसे देश शामिल हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है कि किस देश का चांग ई फाइव चंद्रयान यान चंद्रमा की सतह से पत्थर और मिट्टी के नमूने लेकर के पृथ्वी पर लौट आया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चीन। देखिए, जब इस, इस प्रकार के क्वेश्चन आए एग्जाम में तो मैं एक बेसिक सा ऐसे ही कंसेप्ट बता रहा हूँ। आप देखिए ना, इसका नाम ही है चांग ई। तो जब चांग चिंग चुंग चुंग ऐसे करके कुछ भी आए तो ये समझ लीजिए कि ऑप्शन में अगर चीन है तो 90% चांसेस है कि चीन ही होगा, क्योंकि चीन से वहाँ पर चांग चिंग चुंग चुंग ऐसे ही कुछ बोला जाता है, ठीक ना। तो ये अपना एक शॉर्टकट, अपना देसी आप जुगाड़ समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ऐसे ही जस्ट I was kidding. आगे देखते हैं, पाकिस्तान टीम के किस तेज गेंदबाज ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोहम्मद आमिर। भारत और किस देश के बीच लगभग 55 वर्ष बाद चिल्हटी हल्दीबाड़ी रेल लाइन फिर से शुरू हुई? यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ठीक है। चिल्हटी हल्दीबाड़ी रेल लाइन ये किसके किसके बीच में है, इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो भारत और किसके बीच में है? बांग्लादेश के बीच में। ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे, इसको लिख लीजिए, किन दो देशों के बीच में? भारत और बांग्लादेश के बीच में। यह बंद कब हो गई थी कि शुरू हो गई, ये भी तो जानना है। तो ये 1965 में जो, अ, पाकिस्तान और भारत के बीच लड़ाई हुई थी तो उसी दौरान यह लाइन बंद कर दी गई थी। अब यह लाइन शुरू कर दी गई है और शुरुआत में पहले इस पे सामान ले जाएगा और ले आया जाएगा, यानी कि पहले मालगाड़ी चलेगी, उसके बाद फिर पैसेंजर भी आने जाने शुरू कर देंगे। तो ये किन दो देशों के बीच में? भारत और बांग्लादेश। क्या नाम है? चिल्हटी हल्दीबाड़ी रेल लाइन, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, इसको लिख लीजिएगा। आज के लिए इतने इंपॉर्टेंट Current Affairs. अब भी अगर आप भी कुछ लिखना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।